आज दिखी वन्राज शेतान के अंदर के एक इनसान की जलत और खुश हो गई माही नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल हंगरी स्पिरिट्स में हंगरी स्पिरिट्स देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजु शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ तो हो सकता है ये मेरी थोड़ी देर की खुशी हो क्योंकि वन्राज शेतान के अंदर का इनसान बीच बीच में जागता है फिर अलोप हो जाता है मगर यहाँ पे केस माही का था माही ने कहा कि मैं भी केक काटूंगी और वन्राज शाने एलो कर दिया जबकि सबको यह लग राता कि कुछ ना कुछ तो यह उल्टा कहेगा अब ये बात वन्राज शाने इनसानियत के नाते कही या फिर माही को खुश करने के नाते कही क्योंकि माही उसका एक राज जानती है जिसको लेके वन्राज ने माही को धमकाया हुआ है कि होस्टल बेज दुगा चलिए बात करते हैं पहले वही वेदन जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लिजे साथ में दोस्तों बेल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन देते रहे हैं वन्राज शा जो पूरे परिवार में भी माही को अपनाता नहीं था किसी ना किसी बहाने माही को दूर बेजता था आज पूरे महले के सामने वन्राज शा माही को अपना रहा है माही को अपने साथ जो है केक काटने के इजासत दे रहा है वो भी वेडिंग अन्वर्स्री पे और केक खिला भी रहा है ये सब देखके तो महले वालों को तो पूरा क्लियर है कि माही ही बेटी है वनराज की तो यहाँ पे ये सीन दिखाने के पीछे वनराज की दो चीज़े हो सकती है तीन चीज़े, in fact पहली जो मैंने कहीं कि इंसानियत जागी है थोड़े समय के लिए दूसरी चीज़ी है कि माही वनराज का राज चानती है तीसरा यह है कि wedding anniversary भूलने का guilt वनराज को है इसलिए उसने माही को वहाँ पे रखा ताकि कावया और माही दोनों खुश हो जाए यह तीन चीजे दिख रही हैं मगर यह तीनों ही अच्छी हैं इसमें से एक को छोड़ दो जो माही का राज जानने वाला बात है मगर वो possibility है क्योंकि वनराज शा कुछ भी ऐसे नहीं करता है तो आज जो वनराज शा का इंसान जागा है उसने कम से कम इतना तो फाइदा किया है momentary ही सही बट माही को खुशी दे दे क्योंकि माही तो कबसे अपने पापा पापा करती में पीछे गूम रही है तो पापा कभी उसको भाव देते नहीं है पापा की तरह आज उसने दिया है तो माही तो सात्वे असमान पर है चोटी सी बच्ची का दिल रख लिया वनराज शाने इससे तो बढ़िया इंसानियत कोई हो ही नहीं सकती तो मुझे तो अच्छा लगा थोड़ी देर के लिए मैं तो वहरान भी हुई बट डेफिनेटली ये बहुत अच्छा मोमेंट था क्या कहते हो आप इसके बारे में कमेंट कीजेगा दिखते रहे है चैनल हंगरी स्पिरिट्स थैंक यू सो मच कर दो कि अच्छा बाद्ट नच्छा बिंट घ्लाव प्लाव जियुक्ट अच्छा प्लाव जाट बाद्ट नच्छा जड़ी है